ओके वोड़ाटर नोने शुडेंट्स यहां पर देखेगा आपका बॉठनी की क्लास है और बॉठनी में जल्सा कि पहली क्लास आपका हुआ था तो पहली क्लास में आपने देखा था इसके फादर कौन है बॉठनी की फादर कौन है तो आपने क्या बताया था था थियो फ्रे और माइक्रो बायलोजी की कौन है एंटोनी वैं लिवन होग है और एक चीज आपने और देखा था और गोथा आपका फादर आप मेडिसें तो फादर आप मेडिसें कौन थे हिप्पो क्रेटस्क है आई होप यह सारी चीजें क्लियर होगा होगा फिर आपने देखा था लवा फादर आप अनाटोमी है ना मतलब पॉपदो के आकार की विध्यान के जैना कौन है तो यह कौन है हीरो फिलस है हीरो फिलस मतलब क्या है यह कौन है फादर आप अनाटोमी है ध्यान देना फादर आप अनाटोमी फादर आप अनाटोमी कौन है हीरो फिलस है यह फादर आप इसके बाद में एक अगर फादर अब टैक्सोनोमी बहुत पूछ जाता है वर्गी करण विज्ञान के जनक कौन है तो कौन है लिया कैरोलस लीनियस है कैरोलस लीनियस को क्या कहा जाता है वर्गी करण विज्ञान के जनक मतलब फादर फादर अफ टैक्सोनोमी वहाररण टैक्सओनोमि, और टैक्सओनोमी को हिंदी में क्या बोलते हैं, वोनुट टैक्सोनोमे को बोलते हैं वरगे करण बिज्ञान बोलते हैं तुब वढ़गे करन विड़ान के जनक कोन है? कोई रखेलुक्त है के लिनीयस है, कहाँ आए याद करते रहो अभी तुरंव याद हो जाना चाहिए mugit के ले रहना अच्छा एक और होता लिका फार्ट प्लांट फिजियोलॉजिक। Stephen Hellas, कौन है लिया? Stephen Hellas, ये कौन है? फादर आप Plant Physiology, प्लांट फिजियोलाजी नुलब समझे रहे ना, पोदों के दहिक विकार विक्यान समझे है ना, तो फादर आप Plant Physiology, फादर आप Plant Physiology, फादर आप Plant Physiology कौन है? फादर आप, फादर आप GENETICS तो फादर आप आप जेनेटिक्स, पादर आप जेनेटिक्स कहते हैं कि इनको Gregor John Mendel को कहते हैं, पादर आप जेनेटिक्स कहते हैं, क्लियर हैं, चलो तो यह पुछ हो गए है, और एक और होता है, पादर आप म्यूटेशन को हैं, हीवोडी ब्रीज, उत परिवर्तां के जनक, अना, तो हीवो Hugo D. Breeze Hugo D. Breeze कौन है तो ये है पादराप Mutation पादराप पादराप कौन है Mutation तो पादराप Mutation Mutation का मलब होता है न उत्परिवर्तन Mutation का मलब क्या होता है उत्परिवर्तन देखिए यहां से एक क्वेशन पूछे जाता है कि जीवों में अचानक जीवों में अचानक परिवर्तन को उत्परिवर्तन Mutation कहते है जीवों में अचानक परिवर्तन को क्या कहते है उत्परिवर्तन कहते है Mutation कहते है Clear है जब चलो बोलो यहां से वैसे यह सारी चीज़े clear होई यहां पर कुछ तो नई चीज़े जैसे कुछ नहीं काम तुलब हो सकता किसी को यह चीन नहीं हो कि फादर आप प्लांट फिजियोलोजी कौन है इस्टीफ है है फादर आप जेनेटिक से सबको याद रहता है घ्रेगर जॉन मेंडल है फादर आप म्यूटेशन यह हो सकता कुछ लोग के लिए नहीं हो तो हादर आप अनाटोमी ही रो फिलजञे और ब्रद आप प उत्रू आल कि सारी चीज़ें क्लिए हो एक बार सब लोग बताना सब लोग मील कर बताना ठीक है जालो फादर आप बाइलोजी अरस्टू है तो पादर आप जूलोजी अरस्टू है नड़ देखेघेए बादर आप और फादर आप जेनेटिक्स कौन है गेटर जोन मेंटर अच्छा फादर आप जेनेटिक्स जन्र अच्छा फादर आप इंटर आप उत्परिवर्तन के जन्र कौन है बाकी और भी बीड है ऐसे है और भी कही सारी के फादर होते है लेकिन ज़रलेल ही इतना तु क्लेर हो गया है याद होगया इतना अब जैसे किया होता है । आपने सारे ब्राइब नग्रोक्त की ने यह प अगता है की बताएगा जानते हैं मार्फालोची का मलब होता है आकार्य की होता है अब यह ग हो सकता है प्laher innovations अगर आप यही देख रहें बॉटनी की प्लाँचे ना तो भाई वहां प्लांट लगा दोगी तो इस पलॉटसी का मलब होता है आकार्य की mi кап जिसमें हम जीवों की बाहर रचना का अध्यन करते हैं अगर पूछ लिया जाए जिसमें हम जीवों की बाहर रचना का अध्यन करते हैं उसे क्या करते हैं इसमें क्या करते हैं जीव़ों की बाहराजना का अध्यन करता है?' जिवों के आंत्रिक रचन का दिन कों के बता है, मार्पोलोगि जिवों के आंत्रिक रचन का अध़र्अ हता है मार्पोलोगि पातर आप एनातोमि कौन है तो अभी बताया लेता है है अब सबके फाघर भी नहीं है सबके पाघर याद करने की नीट भी नहीं है और कौन समय साइंटिस्ट नहीं वना है आपको वहान बेज्ञाने की नहीं भरना आपको क्योल wanna день हुम पिका एडेड है स करना आफ выбहान कौ Steve кउनलाव दिखक हब्रष़ ना हां 7 पास होना है यह रहन्क छी लाइनी जिसे जो जिवों की आंत्रिक अंगों का अध्यन करने वाला विज्ञान क्या गहलता है एनाटॉमी किसे कहते है अच्छा एक होता है आपका हिस्टोलोजी यह सारी ब्रांचे जहें देखर क्योंकि कभी-कभी क्या होता है ब्रांचे जिसे क्वेशन पूछ ले जाता है जैसे हिस्टोजी यह कुछ पूछ जाता कि ओत्कों का भिज्यान किस बिज्ञान में करते हैं तो ओतकों विज्ञान और चाहे आप बोलो और चाहे आप बोलो ओतक बिज्यान बेरो और अगर को से नाम के लिए यहां से तो कोई पंगा नहीं हो लेकिन यह दे देता है इसको ऐसे दे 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 हिस्टोलोजी तो हिस्टोलोजी तो याद रखो भाई है इस्टोलोजी मतलब उत्कों का अध्र करते हैं अच्छा जब उतक की बात हुआ तो उतक से चुंकि उतक एक समां जैसे कोसिकाओं के करते हैं साइटोलोजी करते हैं साइटोलोजी को हिंदिर क्या हो लिए कोसिका विज्ञान में modules क में उन्हका इंग्यान किया जाता इंग्यानों के से नीची यहां से में इंगलिस्ञे पददब क्लियर है नकां जिसमें को श्काहुं का अध्याइर करते हैं उसे क्या करते हैं कोशिका विग्यान करते हैं या साइटो लौजिकर हैं अभी यहां पर आया था आपका फ्यियो लौजिक है यो फिजिवी पात्राता फिजीवलोजी कौन है इस्टेपन कुछ सब्सक्राइब कर दाटाओ म्हरे सानिक John शरीर क्रिवा विज्या आप लोग अपनी हिसाब से लिखते रहना मान लोगो छूड जाता है तो इन सबका वीडियो जो मिल जाएगा के लिएर उना तो आप वहाँ सबी देंख सकते हूं कि लिए तो जीवों के विभिन अंकों का अद्ध्यन करते हैं इसे क्या कहते हैं पिजो लेकिन जिसमें के आंत्रिक रिफकों करते हैं इनुतों मिल्सें अम्गेंब करते हैं उसे नह assuming благ करते हैं। को बोलग एतने क्लिए प्रीशास अब एक होता है और ना अब एक होता है v喝 apology मम सम्प पाइब को लिसमें हम इंब्री지 केते हैं किले रहना जैसे आप देखे होगे जब कोई दाल शाव जमा तो वहाँ आपर जो दाल में भोजन संचे रहता है जैसरे आप गल दो जे चिन की छिरका निकाल दो जब आप छिरका निकाल दोगे तो ंद्र Maurice बचा वह भूप सोटा है जो अंदर में ऊपचा मोई क्या होता है। लुक figured a girl इससे पल्स जड़ आज Hierए मेल का अस्मम के नगा और पिमल का ओमunge यहां पर हटिलाइज होता है तो sì क्या जाइख महलने के बालाद यहां पर क्या होता है यहां इंब्रीयो बनता है के लिए रहता इत्ылिव क इंब्रीयोगा म inadequ क्या हुआ प्रहूंडो के हम इंब्रियो का अध्धन, इंब्रियो समझे है न, अरे बाई जैसे एक चाना है, जब आप चाने की छिलके निकाल दोगी, तो जो गस्ता उसे कहते हैं, ब्रूण पोस, ब्रूण पोस के आधार पर वीज, ब्रूण पोसी एक बीज पर प्त्री बीज, ब्रूण पोसी दूई ब्रूण के लिए, बढ़ते हुए, ब्रूण के लिए भोजन देनी का काम कौन करता है, तो ब्रूण पोस करता है, क्लिए रहना, समझ लिए आया, तो ये ब्रूण का दिन किस में करते हैं, इंब्रियो, लाजी में करते हैं, इसके बाद एक होता है, इको लाजी, एक क्या ह मतलब जिसमें जीवों और उनकी एटमासफेर में रहते हैं उनकी भी संबंद क्या है लिखते हैं याद रहे हैं ? बोलो इसे में किसका देन करते हैं ? जीवों ? क्या हूँ ? हाँ ठीक जा रहे हैं ? उन लोगो बोलोग यहां पर चला हैं ? बेंच ले आएं तो पारिश्तित की मतलब वो एकोलोजी है ना पारिश्तित की मतलब एकोलोजी मतलब जिसमें जीव और जो है और उनकी वातावरण के बीच परस पर संबद्धों का अध्यन करते हैं जिव और उनके उनके वात अवरढ मतलब समझे हैं ना जिवALLY किस atmosphere में रहे रही है और उन्हुरों के बीच में relation क्या है जिव और उनके वात अवरढ के àsपहरिक संबंधों का अध्यान करते है अब करते है उसे क्या क्या होता है? ठादर, आख टैक्सोनमी कहता है? टैक्सोनमी कहता है एक वसन आपका प्लैंटियोलोजी प्लैंटोलोजी-प्लैंटोलोजी to plantology का मनद क्या होता है? जीवास्मों का देन करते हैं, अब जीवास्मों का देन करते हैं, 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 जीवास्मों का देन कर मतलब यह पढ़ते है कि हाँ कोई जैसे बाप का लड़का बाप की जैसा क्यों देखता है मतलब अपनी लेंग्वज में समझ लें के लिए तो लोग कहते हैं कि जैसे कोई लड़का मालू पैदा हुआ इसकी नाथ बाप से मिल रही है इसका चेहरा मम्मी समिल रहा है बेटा एक्डम अंग्रेज तो अलब केस है इक लोग केस में होता है समझ में आया चुर इसमें आप उपने हिसाब से लिख लो जो लिखना हो चलिए फिर यहां पर एक वसन ये अदेशने झीगा फादर आप इको रौजी यानि के पारिश्टत के बिज्ञान के जनग कौन है तो यह कौन है यहुगीन ओड़म यह कौन है फादर आपको इको रौजी तो ऐसे फादर और यहां पर आपका आगे चलते हैं बाकी रही बात देखो आपको ब्रांच इस करवाया गया पर यहां पर जैसे क्या होगा यह जैसे आपका प्रैव्हक्री Series होता रहेगा आपको úकुष्व कुछ question नहें मिलेंगे कुछ question इसमें मिलेंगे जो the next दिए तो अब जेक्षन करो इसको अलग से लिखो उसको अलग से तया करो जो तो इसको अब करें सारी चीजें चलेर हैं अच्छा इन समय से सबसे ज्यादा जो जरूरी चीज होती है एक एप्लैंटोलोगी पूछ जाता ह जीवासमों का अध्यन करता है और जेनेटिक्स किसका अध्यन करता है अनुंसिक लग्षडों का अध्यन करता है और जो है वरगी करण का विज्ञान क्या है टैक्सामामी कोशका का विज्ञान क्या है साइटोलोजी है और जो है इसके बाद में और कौन समचा उतर का चैनल अब अगर बात करें ध्रहांदे ना अब बात करें बॉटने की तो ठीख है बॉटने की ब्रांचे टो भाई the plant the biology की अपनी क्या देखा था है अपने हैं अपने बाइवरोजी मनले बाइवरंबह कार की इस बाइव नगों करना अद्हेन करना लेकिन अग फिलान के अधियन करना दो कि समझत थैकर तो अब यहां पर आ जाये आपके यहां देंस आपके यहां जो भार नहीं है अगर यूपी काह्टेट में बॉडवन नहीं पूछायागी बलकि पूची चायेगी एग्डूरी कलदर बॉडवन और एग्री कलचर बाटूरी का मज़ब क्या हुआ जिसमें हम कृते को उगाने के लिए जिसमें पृत यानि girse artistic है कि काम आते उन का अध्यान करें नहीं समझें एक दोटिर बटरनी का अध्यान करना सही बाटनी मीन्स होता है पाधों का अध्यान करना लेकिन अगरिकल्चर बाटने का मतलब हुआ अग्रेकल्चर का मतलब हुआ क्रिसी में उपियोगी पाउधों का दियान करना फाल्दू की चीजे नहीं है मनलब यहां पर आपको योके डिप्टर्स कैसे पाउधे होते इन सब को नहीं आपको वो पढ़ना है है क्रिसी के हिसाब से क्र्षी फशसरों को जाने आदिकार करते हैं क्रिसी पे चाहिए सबकरण करते हैं सब्सक्राइब कर सिंसक्राइब यहां पर इसी में आता हाने केसी का थेनच किसका पको बेर भी हr प्ती जरका अलग अलग अब देख्याइब तो मीदने को पने शफान 27 लिभी ओर आप तो यह समझे हैं कि अगे इतना समझें? बोलो इसला तो यहां कि हमेन का इगरिकलचर बाटनिक है कि यह हमें पर वही करण पढाना दो है जो हमारा ए अगरिकलचर के परपज से काम की चीज़ बाकि हमनुंने पेवर बाटनी नहीं है बाटनी में ढूप में बाटनी की ब्रांच एक्रीकलचर बाटनी का मतलग आप और काम आने वाले पाधों का दिन प्हbor दें तो इसमें ग्रीकलचर में बदो कौण कोण से पाधे होते हैं अचा एक चीज और हम देना, भीया बॉट में पता है क्यों कठ्षalip हो जाती है, अग्रिकलचर बॉट में कठ्ष me ने का रेजन यह रहता है, चुँक हे एक्रिकलचर बॉट में कुंछ भी पऊफोहम का अध्यन करना होता है, पाओधों के वानसपतिक नाम के आध्यन करना हुब कि यह पर यह पाओधों का कमण नाम नहीं समान नाम से जीनास होता है वानसपतिक नाम यद्ण करना हो और वानसपतिग नाम का मलब बैक्यानिक नाम जिसके दो होते हैं, एक पहले जीनस होता है, व्ण्स का नाम होता है, और दूसरे में इसके स्थिसीज का नाम होता है, यह चीज होता है, अब यहाँ पर यह चीज इससे कोई यहां से छुटकारा नहीं मिलेगा, अगर आप थोड़ा से देखोगी हार्टी कल्चर जितने भी क्रॉप है सब में बैग्यानिक नाम एक दिन कीवन बैग्यानिक नाम का यानि एक एग्रो नामी से हार्टी कल्चर से जितने भी हैं जहां कई बैग्यानिक नाम से अहलं सब बैग्यानिक नाम उष्फ तो घोई ही जाएंगे सब का मिला है बैग्यानिक नाम से तसमीं डिकल्च नाम इंब़ लब्लू भार्टी को नलामनुसी फेरा निफसी फेरा है ना जैसे अब इसमें कौन-कौन से बता उक्रसी में काम आने वाले कौन-कौन से पौधों का दिरिश में करेंगे आपको करें टमाटर, चुकंदर, गाजर, मलब समया तुछ लिए टमाटर कब एडिया ना लाइको परसिकान, एस्कुलेंटम, घलत है लाइको परसिकान, एस्कुलेंटम, एस्कुलेंटम, तुमूली का क्या हो और विंडी का क्या हो और विंडी का हो तर लाइको परसिकान, एस्कुलेंटम, ठीक है आप कुछ सोथ रहा हुए याद है ने हैं बीटा वल्गैरिस बेटा वल्गैरिस ब्रेस का रापा ना इसका क्या होता है बीटा वल्गैरिस बेटा बहुत ज़्यादा चुमंतर खाले हो ना बेटा बीटा बोलेगे लिए बेटा बीटा वल्गैरिस समझीतना चुगंदर हो गया तेमाटर का लाइको परसिकां परसिकां अब आपकी सामने एक चैलेंज हें कि आप लोग चैलेंज करने के लितायार हो हां जतने लोग वीडियो देख रहा है आप लोग फिल्कों कमेट लें आशे देना है जुए है द्यान देना अणके आपके बरडभ में जतने भी पहुदे हैं, खोजब कर चून चून कर जोजी में जितने भी जन्तू है इन सब का बैज्ञानिक नाम वानस पते नाम क्योंगे हमें पता है कुछ लोग बोली नहीं पाते हैं ये सब इन सब का लिष्ट सब को बनाना है और याद करना है सब को बना करना है पूरा मनलब किताब लो जो दोची की, जितने भी जन तुमें लई और जन के साथ बैज्ञानिक नाम देख गया, तुरंग लेको, पिर हार्टी कल्चर की किताब दू, जितने भी पौध हैं सब का बैज्ञानिक नाम देख, हाँ, हार्टी कल्चर, एग्रो नामी, इन दोनों में यहां फैमली भी लि है और इन सब केवल जो है बैज्ञानिक नाम, केवल दो वानस्पति नाम, इसकी फैमली नहीं, इसकी फैमली और इसकी फैमली बहुत खास में कुछ से जाते हैं, यहां से आपका ड्रेक कुछा, आरे लिया और जिन अब एग्रो नाम हम पहुंचा होगे, यह तो हमने क्या क आरे काम, कि यहां से सबसे पहले चीजा होती हुआनस्पति नाम, यकीन वानो, भाई, पूरे गॉट्णी में किसी भी पौधे की बात होगी, तो उस पौधे के साथ में बौट्णकर नेम की बात होगी, तो हमारा कहिन, मनलत यह है, आज आपकी क्लास है, अगर इसे के साथ पूरा लिष्ट बना लोगे, पूरा एक दिर मेहनत करके ती-चार हिंटी लगेगे, इससे कम नहीं करने होगा, मेहनत करके लिख लोगे, खोड़ा बहुत यादी होगा, बाकि कभी में हम जैसे हम बोले, चुगंदर बीटावल गए रिस, तो सुनते सुनते याद हो जाएग समझेहिए नहीं, तो आज यह लिष्ट पहले आप यह लिष्ट बनाओ, उसके आगे हम कांटिनू करेंगे, अच्छेु, इसका रीजन है, क्योंकि अब ही इसके आगे हम कोई भी प specs की बात करेंगे, बात करेंगे, जैसे हम बात करें रूट वाली फसले तो रूट वाली फसले कोई इसटिया जिसको याद है उसका तो दिवांग चल रहा है सल्जम का ब्रेस का रापा होगा समझ रहे हैं गाजर का डाकस करोटा होता है ना आपको सोच रहे हैं डाकस फाकस यह सब चल क्या रहा है तो यह चीज क्या करो आप एक लिष्ट बना लो ना कि वहां बोला जाए आपका माइंड काम करें अच्छा कि वहां कैसे काम करें अच्छा यह तो इसके साथ में बैग्यानिनम वानसपति कि नाम भी बोला जा रहा है क्योंकि वानसपतिक नाम से डैरिक्ट कोर्संट पुछे जाता है ना जी सर्व और अगर इंद चारों का देखो यह कम सेर्फ चार पांस पॉस्ट मिल जाएंग है ड अभी बाहर से मत लिखो, कम से कुछ जितना आपकी किताब में है उतने का दो लिख लो, और याद कर लो, और करा कर्शमा दो, तुम लोग दे जूू।